भागे किस की जेव में है टॉस का समय हुआ टियल्स की लिए गए है और ये हेक्ज कप्तान ने बल्ले बाजी करने का फैसला किया है ये क्या जो रहा है ये क्या जो रहा है यूएफो नहीं भाईया गेन जा रही है छे रन के लिए दर्शक दीर घावे लगता है गेन बास को कुछ संदेश देना चाहते है पहली गेन पर ही जोका हलके हाथों से आउन सैट पर खेला और बिलकुल आराम से फील्डर की बहुत अच्छी थ्रो सीधा स्टंप्स के उपर हर एक सिंगल माईने रखता है भाईया वन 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 टीम का खाता खुला है एक रन के साथ गेन्द को अपनी उंगलियों पर नचा के रखा हुआ है और यही गई डीप मिड विकेट की ओर यह डिलिवरी तो बल्लेबास का सिर्ही उड़ा देती अमपायर ने दी सक्त वर्निंग वन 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 स्पिन का समय आकरमण के लिए आरे आफ स्पिनर धीले हाथों से ठेकी गई गेंद वाइट करार दी गई बड़े हिध्यान से बॉल को देखा और सीधर अप्रहार किया फ्रीजर ने बॉलर की तरफ देखा और उसकी तरफ गेंद फैकी बड़े हान ने इंक सुरक्षित करीस में वापस आए याओ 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 नूू। नूू। बहुत सुन्दर गेन। स्विन करती हुया। एक बार फिर बहुत अची लाई नोड लेंद। कोई रन नहीं। यह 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 यह। वाप रनिंग बीज़ीन दविकेट्स वाप स्क्रीज की और डाइप लग रही है। क्या यह आउट है। एक अजीब निर ने लिया है बैटिंग कैप्टन ने पारी के शुरुआत में ही एक लूट अगर गेनबस शैतान का काम करेगा तो अमपायर को भगवान बनके आना ही पड़ेगा वीजन की उपर से लॉफ्टेट फ्लिक किया है और अंत में एक आसान से कैच के साथ आउट नए बल्लेबाज आते हुए इनको टीम प्लैन के मताबिक खेल कर पाजी को समभालना होगा बल्लेबाज ने हुक किया और ये शौट बल्ले के बिलकुल पीट से दो से बहतर जार बहतरीन शौट इस गेंट को कोई नहीं रोक सकता क्या गर्मा गरम शुरुआत हुई है पहली गेंट भी चौका जड़ दिया बल्लेबाजों के लिए कोई जगा नहीं एक और विकेट गिरीड खेल दिया है सीधा फील्डर के हाथों में क्या गेंट बाजी की है बॉलर ने ये गई एक और विकेट इसको अपना बेसिक गेम खेलना चाहिए और अपनी विकेट नहीं कवानी चाहिए या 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 फीजेट ने बॉलर की तरफ देखा और उसकी तरफ गेंट फेंगी अल्ला ये अन्तरन को बैठे गेंट पर अपना नतीजा वाइड बॉल या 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 इसे पता है कि एक एक रोका हुआ रन माइने रखता है मजबूत बाजू ने खूब जूरत फ्रो फेका गेंट को बेगा हवा के रास्ते से आपसर उम्मीद नहीं थी कि कैच हो जाएंगे स्ट्राइकर जा रहे हैं अपविलियन का रास्ता नापते हुए केच को बिल्कुल पढ़ नहीं पाए दुर्भा के पॉन्ट टक पर आउट बड़ा ही खूपसूरत स्क्वेर कट कत्मों का सहीं स्तवाल करते हुए जाजने तोर पे यह नहीं चीज कोच ने तो नहीं सिखाई होगी ये कैच हो सकता है ओ, कैच छोड़ दिया ओ, माइ गॉड चक्का, चक्का, चक्का उदासी बनी खुशी खुब्सूर्टी से कट किया स्क्वेट की तरफ तरफ मारा, जो कि आउस्टरी पड़ था लेकिन कोई रन नहीं ओवर को समात किया चौके के साथ लगता है उसको इस गेंद के लिए वार्णिंग मिलेगी क्योंकि उसने मानने उचाई से उपर गेंद फेंकी है कैचे इसे पता है कि एक एक रोका हुआ रन माईने रखता है मजबूत बाजवों ने खूप सुरत रो फेका दो रन सूजबूज वाली क्रिकेट खेलते हुए और ये हुक शॉट की गए और कममाल की टाइमिंग भाईया आप क्या ओद पच्चता है जब किडिया चुक गई खेत आसान कैच दे दिया अपने फिल्डर को जड़ी है पोलिश यांदार तरीके से गेंद बाज ने बल्ले बाज को बांध कर रखा हुआ है एक रख्षात मक्षेले आसमान को छूती गेंगे टीम स्क्वेर की और इस जन्रा टेदार शॉट ने भेजा गेंद बाज को संदी हवा में स्विंग करते डिलिवरी बल्ले बाज बहुत मुश्किल में इस बाहु बली को रोकना ना मुम्किन चार रन और मिलेंगे सही सजा मिली बालर के सिर के ओपर से लफ इस बेल में अपनी लाइन और लेंद फ़र्ट येंटर नहीं रख पा रहे है दो की बनती है जोड़ी और तीन की है ट्रिक क्या ये कर पाएंगे बैट खुमाया जोर से स्क्वेर की तरफ इस स्पेल में अच्छा ताल मिल बनाने में काफी संखर्श करना पड़ रहा है कलाईयों का अच्छा इस्तमाल गेंद को पोचाया सीरा स्टैंड्स में ओवर की समापती बर एक महंगा ओपड़ेगी मौसम की परिस्तेतिया थोड़ी मुश्किल खराब रोशनी की वज़ा से खेल थोड़ा रोका जा सकता है या ये मीडियम पेसर बैटिंग लाइन की दजिया उड़ा सकता है चलड़ी पता लग जाएगा गेंद बाजी के लिए आ रहे हैं मीडियम पेसर उचलती कूती छलांग लगाती गेंद गई बाउंडरी के बाहर चार रन मिलेंगे बैट्समेन को लगता है गेंद बास को कुछ संदेश देना चाहते हैं पहली गेंद पे ही चौका ये किया हवाई फायर क्या ये इनको महंगा पड़ेगा रन भागने की जरूरत ही नहीं दो की बनती है जोड़ी और तीन की है ट्रिक क्या ये कर पाएंगे जब भी ये दोनों क्रीज पर कदम रखते हैं तो बॉल की पर शामत आ जाती है और गेंद गई हवाई यात्रा पर बिना टिकेट छे रन और मिलेंगे दोनों बल्ले बाद आस्मान की और देखते हुए रखीत होता है कि हमें कुछ बरसाद का सामना करना पड़ेगा बल्ले का बाहरी किनारा लग सकता था कैच और ये कैच आउट फील्ड में सही अनुमान के साथ नया बल्ले बाद आता हुआ लगता है अपनी टीम के उमीदों पर खरा उत्रेगा कैची इस जोड़ी के बीच अच्छा ताल मिल और अंत में अच्छी फील्डिंग बहुत अच्छी थ्रोप है किसी दस्ट पूरे मैदान में पानी और सभी बरसाद से बचने के लिए स्टैट्स की तरव ठाग रहे हैं ये बारिश खेल को बिगाड सकती हैं लेकिन हशा करते हैं कि बरसाद के बाद भी पिच खेलने लाइक मिलेगी पूरा पैसा वसूल है बीचर किसी के लिए थोड़ा गीलावी होना पड़े इस से जादा आलिशान नहीं हो सकता क्या अंदाज है जीत के मुकाम तक पहुंचने का एक शानदार फत है और इन विजेताओं के तरकश में जीत का एक और शक्स ने जटके सबसे ज़्यादा विकेट बैटिंग को चकाया और मैन अव दा मैच भी कमाया इसदोड़ेकर आग से जादा मैं तरकश मैं